प्यारे बच्चों, पाठ 21 परमा का खेत के दूसरे भाग में आप सभी का पुनः स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने जाना था कि धान की खेती के लिए कैसे खेतों को तैयार किया जाता है। इस वीडियो में हम धान की रोपनी, खरपतवार की निकाई, धान की कटाई, धानों को खलिहान तक पहुंचाना और फिर वहां से घर और मंडी तक ले जाने के सफ़र को जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
धान की रोपनी। परमा के पिताजी खेत तैयार कर चुके हैं और परमा की माँ अपने आसपास के कुछ महिलाओं को अपने खेत में रोपा रोपने के लिए बोल चुकी है। ये महिलाएँ धान रोपने में मदद करेंगी और बदले में परमा की माँ भी उनके खेतों में जाकर रोपनी में सहयोग करेगी, जब उनके खेत भी तैयार हो जाएँगे। तो परमा के गाँव में ऐसा ही होता है। बच्चों, आप भी आसपास के गाँव में यदि रोपनी होती हो तो जाकर यदि पता करेंगे तो यही पाएँगे कि जो खेती के कार्य होते हैं, लोग एक दूसरे के सहयोग से करते हैं और एक दूसरे का हाथ बटाते हैं। चलिए अब हम पाठ में आगे बढ़ते हैं। दूसरे दिन परमा की माँ पाँच महिलाओं को लेकर सुबह ही खेत पहुँच जाती है। वे बिचड़ों को उखाड़ने में लग जाती हैं। सभी महिलाएँ बिचड़ों को बाँध बाँध कर एक तरफ़ रखते जा रही हैं। परमा के पिताजी खेत की अंतिम जुताई में लगे हुए हैं। अब वे उस पर पट्टा यानी मेर चलाएँगे ताकि जो खेत है वो समतल हो जाए। इसके बाद परमा के पिताजी जल्दी जल्दी बिचड़ों को तैयार खेत में फेंक रहे हैं। परमा भी इस कार्य में अपनी पिताजी की मदद करता है और बिचड़ों को कीचड़ वाले खेत में फेंकना परमा को बहुत अच्छा लगता है। अब परमा की माँ और अन्य महिलाएँ बिचड़ों को रोपने में लग गई हैं। सभी खेतों में रोपनी का काम करने में कम से कम इनको एक सप्ताह का समय लगेगा। परमा कुछ दिन तक स्कूल जाने से पहले खेतों में अपने परिवार की सहायता भी करेगा। धान के खेत में अब धान के पौधे काफ़ी बड़े हो गए हैं। साथ ही साथ कुछ पौधे बिना बोए अपने आप ही इन धानों के आसपास उग गए हैं। पिताजी ने बताया कि ये खरपतवार है। खरपतवार यानी घास वगैरह, और इससे निकालना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो जो सारा खाद पानी धान को दिया जा रहा है ये खर खरपतवार भी ले ले रहे हैं, जिससे फसल बहुत अच्छी नहीं होगी। परमा पढ़ाई के साथ साथ खरपतवार निकालने में भी माँ, पिताजी और काकी की मदद करेगा।
आइए अब हम पाठ में दिए गए दो प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न है कि क्या तुम भी परमा की तरह किसी काम में अपने घर के बड़ों की मदद करते हो? किस काम में? तो आप हो सकता है धोए हुए कपड़े को सुखाने में मदद करते हो, बाज़ार से सब्ज़ी लाने में मदद करते हो, प्लेट को किचन में रखने में मदद करते होगे और जूते, चप्पल या किताबें को सही जगह पर रखने में अपने माता-पिता की मदद करते होंगे। दूसरा प्रश्न है कि यह काम करना तुम्हें कैसा लगता है? क्या इससे तुम्हारी पढ़ाई में किसी तरह की समस्या आती है? तो बच्चों, मुझे लगता है कि काम करने से हम बहुत कुछ सीखते हैं और काम करना आपको अच्छा लगता होगा। हाँ, अगर पढ़ाई में थोड़ी बाधा आती होगी, समस्या आती होगी तो आपको इसका समस्या का समाधान करना चाहिए, क्योंकि काम करने से आप अपने माता-पिता की मदद भी कर रहे हैं और कुछ नया सीख भी रहे हैं। लहलहाते धान। अरे वाह, इस बार तो धान की फसल बहुत अच्छी हुई है। परमा और उसका परिवार धान की बड़ी-बड़ी बालियों को देखकर बहुत खुश है। अब धान का रंग सुनहरा हो गया है। धान को काटकर बीड़ा बनाया जाएगा। दो तीन दिनों के बाद यह काम भी हो गया। खलिहान में धान आ गया। अब इसकी पिटाई होगी और धान को बालियों से अलग किया जाएगा। फिर धान को बोरियों या मोराई बनाकर रखा जाएगा। कुछ धान की बोरियों को बैलगाड़ी में ले जाकर मंडी में बेचा भी जाएगा। आइए अब पाठ में दिए गए कुछ प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है कि परमा कुछ दिनों तक स्कूल क्यों नहीं जा सका? तो इसका क्या उत्तर होगा बच्चों? धान रोपनी की वजह से परमा कुछ दिनों तक स्कूल नहीं जा सका, क्योंकि वह अपने माता-पिता की खेती में मदद कर रहा था। दूसरा प्रश्न है कि क्या तुम्हारे घर के आसपास कोई खेत है? वहाँ क्या-क्या उगाया जाता है? तो बच्चों, आपको ये पता करना है कि आपके आसपास यदि कोई खेत है तो वहाँ क्या उगाया जाता है, यह अवलोकन करना है। तीसरा प्रश्न है कि परमा के पिताजी धान को मंडी तक बैलगाड़ी में ले जाते हैं। सोचो, जहाँ पक्की सड़कें होती हैं वहाँ फल सब्जियों को आ, कैसे ले जाया जाता होगा? तो यहाँ हम देखते हैं कि परमा के जो पिताजी है वो धान को मंडी तक बैलगाड़ी में ले जाते हैं, लेकिन जहाँ सड़क होंगी, पक्की सड़कें होंगी, वहाँ ट्रक में या ऑटो रिक्शा में फलों को, सब्जियों को, धानों को, अनाजों को बाजार तक ले जाया जाता होगा। इस प्रकार इस पाठ में हमने सीखा धान की खेती किस प्रकार की जाती है, खेतों से मंडी तक धान किस प्रकार पहुंचता है और खेती के काम में समुदाय एवं परिवार के सभी सदस्यों का आपसी सहयोग कैसा होता है।
तो बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको इस पाठ के माध्यम से धान की खेती के बारे में बहुत अच्छी तरह से पता चल गया होगा और अब आप अपने आसपास धान की खेती का भी अवलोकन करेंगे कि वह कैसे, किस प्रकार होता है। आशा है कि आप एक बार इस पाठ का स्व अध्ययन जरूर करेंगे। धन्यवाद।